आज हम बहुत ही अच्छी रेसिपी लेके आए हैं।
Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों, आज मैं आप सबके लिए बहुत ही टेस्टी, बहुत ही लाजवाब नाश्ते की रेसिपी लेके आई हूँ, जो हम बेसिक चीज़ों से ही तैयार करेंगे। बहुत ही कम सामान में जो घर पे हमारे अवेलेबल हो उसी से हमें बनाना है। वह मैं इसे बनाने वाली हूँ गुथे हुए आटे से। जो आटा बच जाता है रोटी बनाने में, पराठा बनाने के बाद वो जो आटा बच जाता है एक्स्ट्रा, उस आटे से हम ये रेसिपी बनाएंगे। ये दो आलू भी बचे हुए थे, मैंने उबले हुए फ्रिज में रखे थे, तो वो ही मैंने यूज़ किए हैं और बहुत फटाफट पाँच मिनट में ही बनके ये तैयार हो गया नाश्ता। मैंने इसे मैश कर लिया है, अच्छे से मैश करना है जिसमें कोई भी इसमें आलू का टुकड़ा ना रह जाए। एक छोटा चम्मच लिया है अमचूर पाउडर, एक छोटा चम्मच जीरा पाउडर, जो खड़ा जीरा, और एक चम्मच अमचूर पाउडर, एक छोटा चम्मच गरम मसाला, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच मैंने जीरा पाउडर लिया, भुने हुए जीरे का पाउडर। और दो चिल्ले मैंने हरी मिर्च ली हैं जो मैंने बारीक कट कर लिए हैं चटपटा सा टेस्ट बनाने के लिए। इसमें कुछ जितना अच्छे से हम बनाएंगे, जितना चटपटा हम ये बनाएंगे स्टफिंग, उतनी ही चट उतना ही चटपटा हमारा नाश्ता बनके तैयार होगा। नमक आपको टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करना है। स्पून के से हम इसे मिक्स कर सकते थे, लेकिन अगर हम हाथों से मिक्स करेंगे तो बहुत अच्छे से ये मिक्स हो जाएगा और जो इसके छोटे टुकड़े भी बचे होंगे उन्हें भी हम मैश कर सकते हैं। इसके लिए हमने ये घोल तैयार करेंगे। ये हमने ले लिया है एक वन फोर्थ कप हमने लिया है मैदा। मैदे की जगह आप आटे का इस्तेमाल कर सकते हैं। एक थोड़ा बड़ा चम्मच मैंने लिया है सूजी। सूजी की जगह पे आप चावल का आटा भी ले सकते हैं। और उसे अच्छा सा कलर देने के लिए थोड़ा सा हल्दी पाउडर हम इस्तेमाल करेंगे, चिली फ्लेक्स हम ऐड करेंगे जिससे चटपटा सा टेस्ट आए और नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। और ये हम ले लेंगे कुछ सफ़ेद तिल और इसमें हम धनिया डालेंगे और इसका हम एक पतला सा घोल तैयार करेंगे। जैसे हम घोल बैटर तैयार करते हैं जो डोसे का और उसका इडली का, उस टाइप में हमें एक घोल तैयार करना। डोसे का कुछ ज़्यादा ही पतला होता है, इसका थोड़ा सा हल्का सा गाढ़ा हमें रखना है। या हम चीले का या उसका टेस्ट जो घोल तैयार करते हैं उस टाइप में देखिए इस तरीके का हमें घोल तैयार कर लेना है। इसको हम रख देंगे अब साइड में। ये हमने देखिए, ये मेरा सुबह का बचा हुआ आटा है। सुबह मैंने जो रोटियां बनाई थी उसमें आटा बच गया था तो मैंने रख दिया। ये मैं शाम के चार बजे का नाश्ता बना रही हूँ। आप रात के बचे आटे से भी बना सकते हैं। अब हम इसकी लोइयाँ बना लेंगे।
आटा जो होता है थोड़ा सा टाइट हो जाता है। और एक टिप है, अगर आपका आटा बच जाता है तो आप हमेशा उसमें ऑयल लगा के रखिए, तो आपका आटा जो है उसमें पपड़ी नहीं पड़ेगी और सख्त भी नहीं होगा। जब उसमें हल्का वो सॉफ्ट ही रहेगा। अब हम सूखा आटा लगा के इसकी बड़ी सी रोटी बनाएंगे। अब रोटी जितना हमें इसे पतला रखना है और रोटी से बड़ा बेलना है, इसको हम बेल लेंगे और इसके हम एक गिलास की मदद से इसके छोटी-छोटी हम पूड़ियाँ तैयार करेंगे। एक गिलास ले लेंगे, गिलास से हम इसकी छोटी-छोटी रोटियाँ कट कर लेंगे, पूड़ियाँ सॉरी कट कर लेंगे इस तरीके से। आप चाहें तो छोटी-छोटी रोटी पूड़ी बेल भी सकते हैं, लेकिन इस तरीके से बनाने हमारे एक साथ कई बनके तैयार हो जाते हैं। अब हम ले लेंगे जो हमने स्टफिंग बना के रखी थी, वो स्टफिंग हम एक एक चम्मच हर एक पूड़ी पर हम एक एक चम्मच ये स्टफिंग रख देंगे। इस तरीके से ऐसे रख देंगे और इसको हम अच्छे से सब फैला देंगे। देखिए सारा हो हमने रख दिया है। अब हम इसको एक एक पूड़ी को उठाएंगे और एक शेप दे देंगे। आप चाहें तो इसको गोल शेप में ही बना सकते हैं। मैंने इसे, आपने गुजिया खाई होंगी होली वाली, या जो दाल के जो फरे बनते हैं उस उसका उस तरीके का हम इसे एक शेप दे देंगे। इसी तरीके से हमारा नाश्ता एक अच्छा सा लुक तैयार हो जाएगा और टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आएगा। हमारा गुथा हुआ जो आटा है वो काम भी आ जाएगा, उसका इस्तेमाल हम अच्छे से कर लेंगे। ये देखिए सारे इसी तरीके से बना लेंगे। ये देखिए सारे हमारे ये बनके तैयार हैं। अब हम इसको डीप फ्राई करेंगे। आप सेलो फ्राई भी कर सकते हैं, डीप फ्राई भी कर सकते हैं, जैसा आपको पसंद हो उस तरीके से आप इसे कर सकते हैं। इसको हम देखिए जो हमने घोल तैयार करके रखा था, ये देखिए इस तरीके से इतना गाढ़ा है। अब इसमें हम एक पीस उठाएंगे और इस तरीके से ऐसे इसको हम डिप करेंगे और कोट करके हम जो हमने ऑयल पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया था, इसको low to medium sorry medium to high flame पे इसे हमें पका लेना है। बहुत ज़्यादा तेज़ आंच भी नहीं रखनी है और ना ही बहुत धीमी ही रखनी है। इसी तरीके से जितना भी नाश्ता आप इसमें आ जाए उतना आप इसमें डाल दीजिए और तुरंत ही हमें इन्हें चलाना नहीं है, बस दो से चार मिनट तक हमें वेट करना है। जब एक ये अच्छे से एक तरफ से कोट हो जाए उसके बाद ही हमें पलटना है। ये देखिए ये सब ऊपर से तैरने लगी तब हमने उसको पलट दिया है और एक स्पून की मदद से ही हम इसे ऐसे पलट देंगे और बस जैसे ही एक कोट हो जाएगा दूसरी साइड में पकने में देर नहीं लगती है, फटाफट से ये पक के तैयार हो जाता है। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा।
और वीडियो में मेरी अंत तक बने रहे, इसके लिए लाखों करोड़ों बार शुक्रिया। अगर मेरे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। इस तरीके से हम सारा इस निकाल लेंगे, जो भी नाश्ता हमारा बनके तैयार हो गया है। अब हम एक प्लेट में इसे सर्व कर देंगे। ये देखिए, और ये देखिए हरी चटनी और टोमेटो सॉस के साथ इसे हम सर्व करेंगे। बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होता है। तो आप ज़रूर हमें कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये मेरा नाश्ता जो हमने बनाया वो कैसा लगा। ये देखिए, बहुत मज़ेदार, बहुत ही टेस्टी नाश्ता है बनके तैयार हुआ है। आप ज़रूर से ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे अपने कमेंट से बताइएगा। फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ। बाय।